ब्रह्मांड की सबसे धनवान राशि कुंभ राशि 26 और 27 जुलाई को अचानक चमक जाएगी किस्मत। दोस्तों, मनुष्य के जीवन में समय के साथ साथ अच्छा और बुरा समय आता रहता है। ज्योतिष के जानकारों के अनुसार जो भी परिस्थितियां व्यक्ति के जीवन में आती हैं, यह सभी ग्रहों की चाल पर आधारित होती है। अगर ग्रहों की चाल किसी व्यक्ति की राशि में ठीक है तो इसकी वजह से व्यक्ति का शुभ समय आरंभ होता है, परंतु ग्रहों की चाल ठीक ना होने के कारण व्यक्ति को बुरे समय से गुजरना पड़ता है। बदलाव प्रकृति का नियम है और यह समय के साथ साथ निरंतर चलता रहता है। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। 26 और 27 जुलाई को कुंभ राशि की किस्मत अचानक चमकने वाली है। बुद्धि का सही उपयोग करते हुए आप अपने काम को आगे बढ़ाएंगे। पुराने रोग के प्रति लापरवाही ना करें। यदि आप धैर्य और शांति से काम लेंगे तो आपकी हर मुश्किल आसान हो जाएगी। जीवन साथी से मनमुटाव आपको उदास कर सकती है। दुखद समाचार मिल सकता है। वाणी पर नियंत्रण रखें। अपने पार्टनर को नजरअंदाज करना तनाव का कारण बन सकता है। बेहतर होगा किसी अजनबी पर भरोसा ना करें। दोस्तों, ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अभी लाइक करें और भोलेनाथ जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूले। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कुंभ राशि की सामान्य राशिफल के बारे में। रिश्तेदारों के साथ आपके तालमेल अच्छे रहेंगे। विदेश जाने के इच्छुक लोगों को जल्द ही विदेश जाने का अवसर मिल सकता है। व्यापार में आपको सुखद नतीजे प्राप्त होंगे। आपका प्रेम जीवन बेहतर रहेगा। अचानक धन लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। पुरानी योजनाएं पूरी हो सकती है। प्रभावशाली लोगों का मार्गदर्शन प्राप्त होगा। आपको अपने करियर में आगे बढ़ने के अवसर मिल सकते हैं। घर परिवार के किसी सदस्य से बड़ी खुशखबर मिलने की संभावना बन रही है। आपके मन की सभी परेशानियां दूर होगी। आप खुद को ऊर्जावान महसूस करेंगे। शनिदेव की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनेगी। आप अपनी नई जिम्मेदारियों को बखूबी तरीके से पूरा कर सकते हैं। मित्रों की सहायता से आपको अच्छा लाभ मिलेगा। ससुराल पक्ष से सहयोग मिलने के योग बन रहे हैं। कामकाज का दबाव कम होगा। आप अपने कामकाज में मन मुताबिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आपका मन खुश रहेगा। कार्यक्षेत्र में चल रही परेशानियां दूर होगी। आप अपने परिवार के लोगों के साथ बेहतर समय व्यतीत करेंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की कुछ ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में। आप पैसे का लालच ना करें और सट्टेबाजी से दूर रहे। आपकी सही बात का भी विरोध हो सकता है। भूमि व भवन संबंधित योजनाएं बनेगी। आपके कुछ ईर्ष्यालु सहकर्मी आपके लिए कोई मुसीबत खड़ी करने का प्रयास कर सकते हैं।
आप सावधान रहें, महत्वपूर्ण कारणों से घर परिवार से दूर जाना पड़ सकता है। संतान से सुख मिलेगा। आप अपने लक्ष्य से भ्रमित भी हो सकते हैं, लेकिन अपनों का साथ आपको सही दिशा में ले जाएगा। आपको अपने दृष्टिकोण में बदलाव लाना होगा। नौकरी में सम्मान प्राप्त करना होगा। रुके कार्य पूर्ण होंगे। आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी। आप अपने घर की साज सजावट में कुछ परिवर्तन ला सकते हैं। प्रसन्नता में वृद्धि होगी। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। अगर आप मन लगाकर प्रयास करेंगे, सफलता अवश्य मिलेगी। नए लोगों से मुलाकात होने से आपको कुछ बड़े फायदे भी हो सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की धन राशिफल के बारे में। अपने घर के बढ़े हुए खर्चों से परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपकी आय बढ़ने की प्रबल संभावना है। आप अपना ध्यान बड़े निवेश पर लगाएं तथा छोटे मोटे नफा या नुकसान पर ध्यान ना दें। आप यह सुनिश्चित कर ले कि आपकी घरेलू आय बढ़ती रहे। इससे आपकी आय बीते वर्षों की अपेक्षा अधिक होती जाएगी और साल दर साल आप आर्थिक रूप से सुरक्षित महसूस करेंगे। प्रत्येक आर्थिक उछाल से आप अपने मस्तिष्क में तनाव या चिंता ना करें, क्योंकि इससे आप अपने जीवन को सहज महसूस नहीं करेंगे तथा यह आपकी आय की क्षमता में अधिक बाधक हो सकता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की करियर राशिफल के बारे में। आप अपने काम के प्रति उत्सुक रहेंगे, पर खुद को तनावयुक्त महसूस करेंगे और आपके विचार कुछ उलझे हुए रहेंगे। अगर आप ये समझ सके कि आपको पहले क्या करना है तो आप आसानी से अपना काम कर सकेंगे। आराम से बैठकर लंबी सांस लें, इससे शारीरिक व मानसिक दोनों तरह से आपको लाभ मिलेगा। इससे आप न केवल बात पर ध्यान केंद्रित कर सकेंगे, बल्कि उसको सुलझा भी सकेंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की लव राशिफल के बारे में। ये दिन वायदे का दिन होंगे, वह आप रोमांटिक मूड में भी रहेंगे। आपको चाहिए कि आप अपने साथी के साथ किसी ऐसी जगह मिलने का कार्यक्रम बनाएं जहां पर कोई व्यवधान ना हो और आप एक दूसरे को समझ सके। आप अपने जीवन साथी के साथ अथवा होने वाली साथी के साथ छोटी मोटी यात्रा पर जा सकते हैं, जिससे आपको तनाव से मुक्ति मिलेगी और आप इकट्ठे अच्छा समय बिताएंगे। यह समय आपके खुशियां मनाने एवं अपने अनाड़ीपन को कैमरे में कैद करके बंद रखने का है, जिससे भविष्य में अपने अनाड़ीपन को याद कर हंस सके। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की स्वास्थ्य राशिफल के बारे में। बिना किसी परेशानी के आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, इसलिए आप बिना किसी कारण व्यायाम करना ना छोड़ें। ध्यान रहे कि आप व्यायाम तो रोज करें और खाने का भी पूरा ध्यान रखें, ताकि आपका वजन कम रहे और आप स्वस्थ रहें।
आप स्वास्थ्य को लेकर संतुष्ट ना हो जाएं, क्योंकि घटाया हुआ वजन फिर से भी बढ़ सकता है। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं कुछ ऐसे कामों के बारे में, अगर आप उन्हें करेंगे तो आपकी बिगड़ी तकदीर भी न्याय के देवता शनिदेव उसे फिर से अच्छा बना देंगे। दोस्तों, धार्मिक शास्त्रों में इस बात का उल्लेख किया गया है कि जब मनुष्य जीवित रहता है तो उसके कर्मों का लेखा जोखा शनिदेव देखते हैं। जैसे मनुष्य के कर्म होते हैं उसी के अनुसार शनि देवता न्याय करते हैं। इसी वजह से शनिदेव को न्यायाधीश की उपाधि दी गई है। वर्तमान समय में शनिदेव से ज्यादातर सभी लोग भयभीत रहते हैं, परंतु ऐसा बताया जाता है कि जो व्यक्ति अपने जीवन में गलत काम नहीं करता है उसको शनिदेव कभी भी परेशान नहीं करते हैं। अच्छे काम करने वाले लोगों को शनिदेव शुभ फल प्रदान करते हैं, परंतु बुरे काम करने वाले लोगों को शनिदेव के दंड का सामना करना पड़ता है। आजकल के समय में ज्यादातर लोगों को शनिदेव के प्रकोप का सामना करना पड़ता है, जिसके कारण लोग इनको क्रूर ग्रह के रूप में मानते हैं। ज्योतिष शास्त्र में शनि के बुरे प्रभाव को कम करने के कई तरीके बताए गए हैं। पूजा पाठ, दान पुण्य, जप से लेकर मंत्रों से जुड़े हुए कुछ उपाय किए जाए तो शनिदेव के बुरे प्रभाव से राहत प्राप्त होती है। आज हम आपको ऐसे ही कुछ उपाय बताने जा रहे हैं जिनको करके आप शनिदेव को प्रसन्न कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हैं बिगड़े हुए काम बनाने के लिए। अगर आपके काम में किसी प्रकार की बाधा उत्पन्न हो रही है या फिर आप शनि ग्रह के प्रभाव को कम करना चाहते हैं तो इसके लिए शनिवार के दिन काली गाय, काली चिड़िया, काले कुत्ते को खाने की वस्तु दीजिए। इससे शनि ग्रह से आपको शुभ प्रभाव मिलेंगे और आपके बिगड़े हुए काम बनेंगे। तो दोस्तों, अब बात करते हैं एक ऐसे मंत्र के बारे में जिनका अगर आप जाप करेंगे तो आपको अवश्य लाभ होगा। यदि कोई व्यक्ति बार-बार किसी न किसी दुर्घटना का शिकार हो रहा है तो यह शनि के बुरे प्रभाव की तरफ इशारा करता है। ऐसी स्थिति में आप शनिवार के दिन स्नान करने के पश्चात सर्वप्रथम दशरथ कृत शनि स्तोत्र का पाठ कीजिए। अगर आप शनिवार को मंत्र ओम शैम अवयस्ताय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करते हैं तो इससे आपको लाभ मिलेगा। अगर आप शनिदेव की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो इसके लिए आप शनिवार के दिन रुद्राक्ष की माला से ओम शनि शनैश्चराय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप कीजिए। ऐसा करने से आपके ऊपर हमेशा शनिदेव की कृपा बनी रहेगी और शनि का बुरा प्रभाव दूर होगा। दोस्तों, अब बात करते हैं शनिवार को कौन सी चीजों का दान हमें करना चाहिए।
आप शनिवार के दिन शनि देवता की प्रिय वस्तुएं निर्धन और जरूरतमंद लोगों में दान कर सकते हैं। आप शनिवार के दिन काली उड़द की दाल, तिल से बनी हुई चीजें, लोहा, काले जूते, काले कपड़े आदि का दान करें। परंतु आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि जो वस्तु आप दान कर रहे हैं उसको घर के अंदर खरीद कर ना लाए। आपको घर के बाहर ही इन चीजों का दान करना होगा। तो दोस्तों, आखिरी जो काम है शमी वृक्ष की पूजा। अगर आप इस वृक्ष की पूजा करेंगे तो शनिदेव होंगे प्रसन्न। मान्यता अनुसार यदि किसी व्यक्ति से शनि देवता प्रसन्न हो जाते हैं तो व्यक्ति के जीवन की सभी परेशानियां दूर होती हैं। आप शनिवार के दिन शमी के पेड़ की पूजा करें, इससे शनि देवता आपसे प्रसन्न होंगे। इसके अलावा अगर आप शमी का फूल भगवान शिव जी को अर्पित करते हैं तो इससे भी शनि देवता प्रसन्न होते हैं। इतना ही नहीं बल्कि शनि ग्रह से मिलने वाले बुरे प्रभाव भी दूर हो जाते हैं। तो दोस्तों, यह थे कुछ काम, इन्हें करने से न्याय के देवता शनिदेव आपकी बिगड़ी हुई तकदीर चमका सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब जरूर करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।